Hello everyone, I'm Jabar and you are watching SG Trader. दोस्तों आज nifty ने क्लोज़ किया है 18,055 एंड उसका फ्यूचर है 18,085। यहाँ पे प्रीमियम आप देखोगे तो कम हो चुका है। एक्टिव कॉल यहाँ पे हमें 18,000 एंड पुट भी 18,000 है, जो मैं आपको कल भी बता रहा था कि आपको ये प्रीमियम का जो टोटल है वहाँ पे वो काउंट करके देख करो, आपको पता चलेगा कि क्या आपका अभी रेंज बन रहा है, उसी के अंदर ये ट्रेड कर रहा है। ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे कम हुआ है, ये हम देख सकते हैं कि यहाँ पे लॉन्ग अनवाइंडिंग भी हुआ है, प्रीमियम भी दिखा रहा है। 1.35 PCR near to overbought short covering आज देखा गया था। अगर बात करते हैं यहाँ पे nifty बैंक, nifty बैंक ने क्लोज दिया है 38,442, 94 points up from the previous day and future 38,555 which is 86। यहाँ पे भी प्रीमियम कम हुआ है। सिमिलर यहाँ open interest 1.6% down, short covering and P C R 1, तो यहाँ पे जो ओवरबॉट का जो आ रहा था वो भी यहाँ पे कम हो चुका है। तो दोनों इंडेक्स हम बोल सकते हैं कि यहाँ से और ऊपर जाने के लिए तैयार है। Similar on the call side 38,500 and put side 38,000, second is 38,500। तो हमें यहाँ पे 38,500 के आसपास थोड़ा यहाँ पे हमने आज काफ़ी रिजेक्शन भी देखा था, तीन बार ट्राई किया है, but I am expecting to it breakout. अगर ब्रेकआउट देना है तो अगर गैप अप होता है ओपन तो वो बेस्ट सिनेरियो रहता है, तो फिर क्या होगा कि 38,500 एक सपोर्ट बन जाएगा। <clears throat> तो देखते हैं कल कैसे ओपन होता है। जैसे मैंने अभी यहाँ पे पोल करवाया था हमारे ग्रुप में, तो अभी के हिसाब से देखते हैं तो हाफ हाफ यानी कि 56% मान रहे हैं कल गैप अप ओपन होगा, 44% मान रहे हैं कि नहीं होगा। आज सुबह मैंने यहाँ पे ग्रुप में अपडेट किया था आप लोगों को दोस्तों, जैसे ये एक अदानी किया था, उसने एक अच्छा सा यहाँ पे बताया था कि इसके आसपास आता है तो आपको लॉन्ग करना चाहिए। आज इसने ए वन एट फाइव ज़ीरो यानी कि इस लेवल से करीबन 100 पॉइंट्स का मूव दिया था। सेकंड मेरा क्या था, as per the data I am expecting sideway, institutional future short थे एंड उन्होंने उनका जो पुट था वो शॉर्ट था। और दूसरा क्या रीज़न था इसके पीछे कि दोस्तों मार्केट में सिनारियो कल रात को क्या चल रहा था कि डाउ जोन्स सबने देखा था, एस जी एक्स ने भी देखे रहे थे, वो लोग को एक्सपेक्ट था कि मार्केट गिरेगा। तो ये क्या होता है कि एक साइकोलॉजी माइंड में रह जाता है कि नहीं मार्केट आज ऊपर खुला तो भी गिरेगा, तो उसकी वजह से जो आप सुबह गैप अप ओपन हुआ यानी ओपनिंग, वहाँ से सीधा एक सेल ऑफ आया। क्यों? क्योंकि जिनको ऐसा लग रहा था कि मार्केट गिरने वाला था पर ऊपर खुला तो निकल जाओ, उसकी वजह से नीचे आया। फिर क्या हुआ, नीचे से जहाँ से जिनको बाय करना था वो बाय करके वापस मार्केट को ऊपर लेके आ गए। कभी भी दोस्तों आपको अगर फॉलो करना है ग्लोबल तो आपका खुद का चार्ट देख लेने का कि हमारा इंडेक्स कहाँ पे जा रहा है। ओपनिंग हो सकता है कि हम उन पे डिपेंड रहे, पर क्लोजिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। क्लोजिंग हमारा स्ट्रेंथ दिखाता है, तो आप हमेशा वो फॉलो करना। अगर आपका जो ट्रेडिंग क्वांटिटी का साइज़ है वो अगर आपके रिस्क मैनेजमेंट के अंदर आता है तो फिर आपको कभी भी एस देखने का नहीं होगा। मैं ज़्यादातर नौ बजे के आसपास मैं प्री मार्केट के उसके बाद ही मैं मेरा यहाँ पे देखता हूँ कि आगे क्या पोजीशन बनता है और डेटा क्या बना हुआ है, उसके ऊपर मैं डिसाइड करता हूँ। तो अब इसके आगे हम देखते हैं कि इसमें डेटा क्या बन रहा है ऑप्शन चेन में। दोस्तों अगर इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। अगर कुछ यहाँ पे सीखने को मिल रहा है तो प्लीज़ दोस्तों कमेंट में भी लिखना है कि क्या सीखने को मिल रहा है और क्या आपको सीखना है। nifty का अगर यहाँ पे आप देखते हो जो हमारा कल का था कि 18,000 हमें मॉनिटर करना है, तो उसी का आप देख सकते हो यहाँ पे कि कॉल राइटर एग्जिट हुआ था five lakh fifty six thousand and put यहाँ पे twelve lakh ninety four thousand. जो ये आपको एक दिखा रहा है कि यहाँ पे पोजीशन क्या बन रहा है दोस्तों, पुट दबा के बन रहा है और कॉल एग्जिट हो रहा है। तो एक यहाँ पे हिंट दे रहा है कि यहाँ से हम और आगे जा सकते हैं। और आज देखोगे यहाँ पे तो 18,050 एंड 18,100 यहाँ पे पुट राइटिंग हुआ है दोस्तों। तो हमें कल जहाँ पे मॉनिटर करना है 18,100, इजीली हम 18,200 जा सकते हैं अगर हम ओपन होते हैं 18,100। उसके ऊपर 15 मिनट टिक गए तो ये 18,000 के कॉल्स जिन्होंने शॉर्ट किया था सिमी एंड then 18,100 वो उनको यहाँ पे पैनिक में हमको 18,200 ले जाएंगे। इंपॉर्टेंट लेवल है 18,110, वो ध्यान में रखना। नीचे में आपको क्या है कि ये सपोर्ट अभी देता रहेगा। आप देख सकते हो यहाँ पे कि कंपेयर टू कॉल लास्ट जो मंथ था हमने क्या देखा था, कॉल राइटर का ये लंबा लंबा यहाँ पे पिलर्स और पुट विजिबल ही नहीं थे। आज इस टाइम क्या हो रहा है कि पुट ज़्यादा एग्रेसिव यहाँ पे हो रहा है, तो ये एक अच्छा सा सपोर्ट करेगा, पर नीचे गिरने में धीरे धीरे गिरेगा, ऊपर बढ़ने में फटाक से ऊपर चढ़ा जाएगा, तो वो ध्यान में रखना। और एक अनाउंसमेंट है दोस्तों कि मैं नेक्स्ट दो दिन थोड़ा बिजी रहूँगा, तो लाइव मार्केट में अपडेट नहीं रहेगा, क्योंकि मैं दो दिन एक कंपनी का है हमारा चैरिटी फंक्शन, तो वहाँ पे मैं जाने वाला हूँ। तो मैं दो दिन यानी कि Wednesday and Thursday live market में मैं इतना एक्टिव नहीं रहूँगा। कुछ अच्छा दिखा तो आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगा। और कल तो पूरा जो हमारा वर्किंग आवर्स है मार्केट का, वो टाइम पे मैं बाहर रहूँगा। वीडियो में end of the day update कर दूँगा आप लोगों को कि परसों अगर एक्सपायरी करना है तो कैसे करना है। nifty बैंक अगर यहाँ पे देखते हैं तो ये जो लेवल था हमारा क्या था 38,500, आज भी यहाँ पे similar call writing and put writing हुआ है। अगर हम यहाँ पे टोटल देखते हैं तो अभी भी यहाँ पे पुट राइटर इतना नहीं है जितना कि एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन के आ रहा है 38,500 कॉल के हिसाब से, ऑलमोस्ट डबल के ऊपर आप बोल सकते हो यहाँ पे कॉल राइटर है। तो कल भी हमें यही मॉनिटर करना है कि कौन सी पोजीशन से हमें आगे यहाँ पे ट्रेड करना है। पर अच्छा चीज़ यहाँ में आप देख सकते हो ये लेवल ऑलमोस्ट सिमिलर। नेक्स्ट यहाँ पे 38,400 यहाँ पे पुट राइटिंग हो रहा है। अच्छा, तो अब ऊपर के लिए हमें ये एक लेवल है अभी हमारे लिए 39,000 पर उसके आगे एक छोटा सा रेजिस्टेंस है चार्ट पे कहीं पर 38,800 से 900 के बीच में। अगर मंथली का डेटा इसमें देखते हैं तो क्या देखिए, एक मिनट देख लेते हैं। मंथली डेटा में हमें देख रहा है कि 40,000 यहाँ पे पुट राइटिंग हुआ है करीबन थ्री लाख सिक्सटी वन थाउजेंड। आज यहाँ पे पुट राइटिंग का थोड़ा एग्जिट हुआ है, पर यहाँ पे एक पोजीशन है 40,000 का, जैसे हमने लास्ट टाइम भी देखा था। तो यानी कि ये पहले का भी हो सकता है शॉर्ट किया हुआ। तो हम इतना इस पे डिपेंड नहीं रहेंगे जितना हम 39,000, आ, क्या यहाँ जो हमारा ये है 39,000, अगर यहाँ पे बिल्डअप होता है तो डेफिनेटली हम यहाँ पे एक और अटेम्प्ट करेंगे इसको क्रॉस करने का। तो आपको मंथली में देख, देखना है तो 39 एंड वीकली में देखना है तो 38,500। ग्लोबल डेटा अगर देखते हो आप तो डाउ जोन्स अभी minus two, Nasdaq seventeen point and अपना S G X Nifty thirty five points अभी दिखा रहा है। Dollar index 95.94 near to boundary. US bond yield 1.77, ये कल या परसों कुछ 1.80 के आसपास भी चला गया था। यूएसडी आईएनआर 73.87, जो मैं बता रहा था कि इस लेवल के आसपास आता है तो हमें एक बाय करना चाहिए, जो हमारा ये लेवल के आसपास था। तो अभी यहाँ पे मॉनिटर करना, हो सकता है कि यहाँ से बाउंस आ सकता है। अगर आप यूएसडी में ट्रेड करते हो तो यहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी। द बेस्ट रहेगा कि इसके आसपास, यानी अभी लेते हो तो आपको एक थोड़ा नीचे एवरेज करने के लिए मिल सकता है 73.50 के आसपास। पर ये जो यहाँ पे ब्लैक क्रो बना हुआ है, यहाँ पे वॉल्यूम मुझे नहीं दिख रहा है। अगर वॉल्यूम होता तो मैं आपको बता देता कि यहाँ से मुझे एक ट्रेड लेना चाहिए कि नहीं, क्योंकि ज़्यादातर मैं फॉलो करता हूँ three white, white shoulder and black crow. Crude 81 cross कर गया है और सस्टेन भी कर रहा है इसके ऊपर। इसके ऊपर फ्रेश तेज़ी आएगी 82 के ऊपर, वापस ये 85 के आसपास जा सकता है। कल के लिए अगर हम स्टॉक देखते हैं तो हमारा पहला स्टॉक है यहाँ पे bajajauto. Bajajauto को मैंने आप लोगों को कल भी बोला था, पर ये इसने कि आज भी ब्रेकआउट नहीं किया, यहाँ से इसके आसपास से क्लोज हो गया है। इसको हम स्टिल यूज़ करेंगे कल के लिए। अगर ब्रेकआउट होता है तो हम इसको फिर से लॉन्ग करेंगे। आप इसमें काफ़ी अच्छा यहाँ, यहाँ पे प्रॉफिट मिल सकता है आपको, एटलीस्ट 30 टू 40 पॉइंट्स आप ले सकते हो bajajauto में। Second B E M L, B E M L हमने कुछ दिन पहले यहाँ पे सजेस्ट किया था कि अगर इसके ऊपर क्लोज करता है तो हम इसको लॉन्ग करके जा सकते हैं। इसने एक <clears throat> पुल बैक दिया, पुल बैक के बाद इसने यहाँ से एक ब्रेकआउट दिया। एक सिमिलर यहाँ पे आप, मैं एक आपको आपको सिखाना चाहता हूँ तो क्या है कि कभी भी दोस्तों ब्रेकआउट होता है ना, जैसे कि यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुका है तो फिर रिट्रेस होगा तो कौन से लेवल तक होगा, आपको पिछला यहाँ पे देखना है कि इस टाइम पे इसने यहाँ पे सपोर्ट लिया यहाँ पे, तो आपको एक छोटा सा यहाँ पे एक ऐसे लाइन ड्रॉ करना है। जब तक इसके नीचे क्लोज नहीं करता है आपका यहाँ पे व्यू कंटिन्यू रहना चाहिए सेम जहाँ पे इसका व्यू प्रीवियस था। तो इसका प्रीवियस क्या था, बुलिश व्यू था। ये जब यहाँ पे करेक्शन हो रहा था वॉल्यूम कम था, अब जाके फिर से इसने, तो हमारा ये व्यू कंटिन्यू रहेगा, हम उसको बाइंग में रहेंगे। अभी बाय आपको करना है इसके ऊपर <clears throat> जो है नाइन नाइनटीन हंड्रेड के वन नाइन ज़ीरो सेवन के ऊपर, तो क्लोज हुआ है वन एट नाइन टू। अगर एग्रेसिव ट्रेडर हो तो वन एट नाइन सेवन के बाद आप एंटर कर सकते हो, या तो नाइनटीन हंड्रेड के बाद में। यहाँ पे आपका पंद्रह से बाईस पॉइंट का टारगेट रहना चाहिए। फिर है concor, तो ये कंटेनर कॉर्प का आप चार्ट देखोगे तो यहाँ पे एक Price Action बन रहा था लोअर लो का, और ये लोअर लो के बाद में यहाँ पे हमने देखा है कि टू कंसेक्यूटिव डे, कल इसने 50 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर और ये प्रीवियस जो इसका रेजिस्टेंस था उसके ऊपर क्लोज किया था। आज गैप डाउन हुआ और जहाँ पे ओपन हुआ उसी का वो लो बना, यानी ओपन इक्वल टू लो हो गया, वहाँ से एक हाई, फिर से इसने हाई लगाया। एक यहाँ से क्या है कि नाइन अभी सिक्स फोर्टी सिक्स है, एटलीस्ट यहाँ तक तो जाना चाहिए सिक्स फिफ्टी फाइव। तो कल आप इसको लॉन्ग कर सकते हो। जैसे ही ये six forty eight, six forty nine के ऊपर निकलता है तो बाय करना, आपको इतना सिक्स फिफ्टी फाइव पहला टारगेट रहेगा, उसके ऊपर क्लोज होने में कामयाब रह गया तो फिर यहाँ तक जा सकता है सेवेंटी के आसपास। cummins, cummins में भी एक अच्छा सा पैटर्न यहाँ पे बना है। अगर आप Price Action देखते हो तो इस लेवल के बाद में हमें एक ब्रेकआउट मिला है। हो सकता है कि कल हम अगर इनसाइड का बार कैंडल बना दे तो नेक्स्ट दिन उसको फॉलो करेंगे, जैसे कि ये बेस्ट एग्जांपल उसी के चार्ट का एक बड़ा candle, consolidation, then breakout. Similar you can expect here, और else you can expect the third candle similar size over here. तो इसको भी आपको लॉन्ग करना है, नाइनटी नाइन एटी के बाद में आपको लॉन्ग करना है। इसमें आपका टारगेट थाउजेंड तक आप जा सकते हो। तो cummins इंडिया को भी आप लॉन्ग करना। अब हम इंट्राडे में देख लेते हैं कि nifty bank nifty को कैसे ट्रेड करना है दोस्तों।
अगर याद है तो यहाँ पे मैंने कल आप लोगों को बताया था कि ये यहाँ पे रिट्रेस होने के बाद आपको एंटर करना है। तो यहाँ पे मार्केट खुला, ये एक रेजिस्टेंस था, यहाँ पे फॉल आया सेंट्रल लाइन, फिर यहाँ से रिट्रेस किया। तो आप देख सकते हो कि ये लाइन को ये कंटिन्यू फॉलो कर रहा है। अभी हमें शॉर्ट नहीं करना है जब तक ये 50 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर चल रहा है पंद्रह मिनट के अंदर। तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी बना सकते हो। मैंने आप लोगों को ग्रुप में भी शेयर किया था कि कहाँ पे आप बना सकते हो। तो nifty यहाँ पे आप देखते हैं, हमारा ये जो रेजिस्टेंस था, जो मैं आप लोगों को बात कर रहा हूँ कि अगर ब्रेकआउट देना है तो क्या होगा, ये लेवल के अगर ऊपर ही खुल गया तो एक बहुत ही अच्छा यहाँ पे ब्रेकआउट मिल सकता है। नहीं तो क्या होगा कि अभी कल तीन कंपनी का रिजल्ट आने वाला है, हो सकता है कि हम यहाँ पे इसके बीच में ही टाइम निकाल दें, यानी कि 100 से लेके नीचे में 18,000, ये 100 के बीच में टाइम निकाल के फिर हम यहाँ पे एक और थर्सडे को बहुत ही अच्छा मूव देख सकते हैं। तो आप ये काम करना कि ऐसा ये ट्रेंड लाइन बना देना, जब तक इसके ऊपर है हमें शॉर्ट नहीं करना है, जब तक ऊपर है हमें शॉर्ट नहीं करना है। अगर शॉर्ट करना है तो कैसा होगा, आपको एक कंफर्मेशन देखना होगा, जो मैं हर बार आप लोगों को बताऊँ बताता हूँ। अगर ब्रेकडाउन हुआ, वापस पुल बैक रिजेक्ट होता है तो फिर आप शॉर्ट करो, तो फिर आपका यहाँ पे ऐसे ट्रेड बन सकता है। ऊपर में आपको फ्रेश लॉन्ग करना है तो 100 का वेट करना, ये 110 के ऊपर जैसे ही ये सस्टेन करता है फिर आपको यहाँ पे एक 100 पॉइंट मिल सकता है। तो उसके हिसाब से nifty में आप ट्रेड करोगे। अगर यहाँ पे इसके बीच में ही खुल गया 18,050, तो इनिशियल स्टेज में आप क्या कर सकते हो कि 18,100 एंड नीचे 18,000 सेल करके रख देना, एटलीस्ट आपको 15 से 20 पॉइंट कल ही मिल जाएगा। एटीन यहाँ पे 38,500 एक अभी रेजिस्टेंस है और यहाँ पे सपोर्ट है। जब तक इसके बीच में हमें कोई ट्रेड नहीं करना है। अगर इस लेवल के आसपास खुलता है 38,350 के आसपास, ऊपर 38,500 एंड नीचे 38,000 का आप ऑप्शन सेल करके बैठ सकते हो। और इसको अगर ब्रेक करना है तो फिर ये लेवल के नीचे जब ट्रेड करेगा तब हम शॉर्ट करेंगे, तब तक हम अभी शॉर्ट नहीं करेंगे इसको। ऊपर में एक अच्छा सा यहाँ पे एक बन रहा है कि अगर कल भी इसने इसी के आसपास निकाल दिया दिन, तो अगर परसों ब्रेकआउट हुआ तो आप 39,000 थर्सडे को देख सकते हो। तो इस हिसाब से देख, क्योंकि एच डी एफ सी का रिज़ल्ट भी एक्सपेक्टेड है कि अच्छा रिज़ल्ट आने वाला है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे एक पोजीशन भी बन रही है बैंक में। तो आप देख सकते हो कि जो भी डीप आता है यहाँ पे बाय हो जाता है और फिर 38,500 पे सेल आता है एक राउंड फिगर की वजह से। कल इसके ऊपर खुला सस्टेन किया तो कल हम यहाँ से और 200 पॉइंट 300 पॉइंट ऊपर जाता हुआ देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया, आया है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में।